अस्सलाम वालेकुम, welcome in Warsia Urdu medium class. तो बच्चों यहाँ पर ये सातवीं जमात का जोग्राफिया का हम सबक नंबर चार हवा का दबाव के बारे में सभी सवाल जवाब हल करेंगे। इससे पहले मेरे कई वीडियोस अपलोड हैं जिसमें दसवीं का English, Urdu, geography, history and सियासियात, नाइन्थ का उर्दू, GEOGRAPHY, हिस्ट्री, सियासियात, एट का GEOGRAPHY, हिस्ट्री, सेवेंथ का GEOGRAPHY और हिस्ट्री के सभी सवाल जवाब अपलोड हैं। और अब मैंने इलेवेंथ का भी एक्सलेंट क्लासेस नाम का मेरा वीडियो डालना शुरू किया है, जिसे पढ़ाई करो यार से सब जानते हैं। तो आप भी आपके आपके बड़े भाई बहन इलेवेंथ ट्वेल्थ में हैं तो बायोलॉजी के इसमें मैंने एमसीक्यू डालना शुरू किए हैं, तो आप इससे ज़रूर इस्तेफादा करें। तो चलिए शुरू करते हैं सबक नंबर चार हवा का दबाव के सभी सवाल जवाब। तो यहाँ पर देखिए सवाल छः दिए हुए हैं जो ये दरसी किताब में है, लेकिन हम एक्स्ट्रा भी मालूमात आपको देंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला है दरसी किताब का सवाल वन की वजूहात लिखिए। पहला सवाल है कि हवा का दबाव बुलंदी के लिहाज से कम होता जाता है। तो जवाब है यहाँ पर कि हवा में गर्द गुबार, आबी बुखारात, कसीफ हवा वगैरह अज्जा होते हैं। हवा में इन अज्जा का तनासुब सतह ज़मीन के करीब ज़्यादा होता है। इसी का दूसरा पॉइंट है कि सतह ज़मीन से जैसे जैसे बुलंदी पर जाएं वैसे वैसे हवा के इन अज्जा का तनासुब कम होता जाता है। नतीजतन जैसे जैसे बुलंदी बढ़ती जाती है वैसे वैसे हवा हल्की होती जाती है और इसी वजह से हवा का दबाव भी कम होता जाता है। इसी तरह हवा का दबाव बुलंदी के लिहाज से कम होता जाता है। अब यहाँ पे दूसरा सवाल है कि ज़मीन पर हवा के दबाव के पट्टों के मुकामात तब्दील होते रहते हैं। तो दूसरा जवाब का यहाँ पे पहला पॉइंट है कि सूरज की शुमाली और जुनूबी रोश होती है। दूसरा पॉइंट, सूरज की शुमाली और जुनूबी रोश की वजह से सतह ज़मीन पर पड़ने वाली सूरज की शुआओं की मुद्दत और शिद्दत ख़त इस्तिवा से शुमाली और जुनूबी निस्फ़ कुर्रों के दरमियान बदलती जाती है। तीसरा पॉइंट है कि इसके नतीजे में दर्जे हरारत के पट्टों पर मुनहसिर हवा के दबाव के पट्टों के मुकामात में भी तब्दीलियां वाक़ होती हैं। चौथा पॉइंट है कि आमतौर पर शुमाली रोश में हवा के दबाव के पट्टे पाँच दर्जे से सात दर्जे शुमाल की जानिब और जुनूबी रोश में पाँच दर्जे से सात दर्जे जुनूब की जानिब सरकते हैं। सरकने के इस अमल को हवा के दबाव के पट्टों का एहतजाज कहा जाता है। इस तरह ज़मीन पर हवा के दबाव के मुकामात तब्दील होते रहते हैं।
अब यहाँ पे सवाल दो है दरसी किताब का, दर्ज ज़ैल सवालों के मुख्तसर जवाब लिखिए। तो पहला सवाल है, हवा के दबाव पर दर्जे हरारत का क्या असर होता है? तो यहाँ पे जवाब का पहला पॉइंट है कि दर्जे हरारत और हवा के दबाव का करीबी ताल्लुक है। इसका दूसरा पॉइंट है कि जहाँ दर्जे हरारत ज़्यादा होता है वहाँ हवा का दबाव कम होता है। तीसरा, ज़्यादा दर्जे हरारत की वजह से हवा गर्म होती है और फैलती है, इसी वजह से हवा की कसाफत कम हो जाती है और हवा हल्की हो जाती है। चौथा पॉइंट है, ज़मीन के करीब की ये हवा आसमान में बुलंद होती है, इसलिए इस इलाके में हवा का दबाव कम होता जाता है। अब यहाँ पर दूसरा सवाल है कि ज़ेर कुतबी इलाकों में कम दबाव का पट्टा क्यों तैयार होता है? अब देखिए दूसरा यहाँ पे जवाब है, जहां भी इस तरह के तारे जैसा निशान होता है ना बच्चों, ये दरसी किताब के सवाल होते हैं, तो ये ज़ेर कुतबी इलाकों में कम दबाव का पट्टा क्यों तैयार होता है? तो जवाब का पहला पॉइंट है कि कुतबी इलाकों की जानिब ज़मीन का हिस्सा सुकड़ जाता है। दूसरा पॉइंट है, इस वजह से कुतबी इलाके का रुतबा जो है वो कम होता जाता है। तीसरा पॉइंट है यहाँ पे, इस मखसूस शक्ल की वजह से हवा को बाहर की जानिब निकलने का ज़्यादा मौका मिलता है। चौथा पॉइंट है कि ज़मीन की सतह पर हवा से होने वाली रगड़ और ज़मीन की मौरी गर्दिश की वजह से इन इलाकों की हवा बाहर की जानिब फेंकी जाती है और ज़ेर कुतबी इलाकों में हवा के कम दबाव का पट्टा तैयार होता है। अब यहाँ एक्स्ट्रा मालूमात में मैं सवाल तीसरा दे रही हूँ, ये दरसी किताब के सवाल नहीं है लेकिन उसी से जुड़े हुए हैं। बार पैमा के बारे में मुख्तसर मालूमात लिखिए। तो जवाब का पहला पॉइंट है कि हवा के दबाव की पैमाइश के लिए बार पैमा नामी आला इस्तेमाल किया जाता है। दूसरा पॉइंट है कि सतह ज़मीन के करीब की हवा के दबाव की पैमाइश इसी आले से की जाती है। तीसरा पॉइंट है कि हवा के दबाव की पैमाइश बार नापने यानी बार पैमा की मदद से मिली बार अकाई में की जाती है। चौथा यहाँ पे एक्स्ट्रा मालूमात में सवाल है कि हवा के दबाव के असरात वाज़ेह कीजिए। तो जवाब का पहला पॉइंट है कि हवा के दबाव की वजह से हवाएं और आंधी वजूद में आती हैं। दूसरा पॉइंट है, सतह ज़मीन से किसी मुकाम की बुलंदी की पैमाइश हवा के दबाव की मदद से की जा सकती है। तीसरा पॉइंट है कि हवा के दबाव की वजह से या सऊदी बारिश होती है। तीसरा है यहाँ पे हवा के दबाव का जानदारों के अमल तनफ़्फ़ुस पर भी असर होता है। अब दरसी किताब का सवाल नंबर तीन, मुख्तसर नोट लिखिए। तो पहला नोट लिखना है, वस्त अर्जुल बुलंदी ज्यादा दबाव के पट्टे। तो यहाँ पर पहला का जवाब यहाँ पे वस्त अर्जुल बलदी ज्यादा दबाव के पट्टे के बारे में हम यहाँ पहला पॉइंट देखेंगे कि अस्तवाई इलाकों से बुलंद होकर ऊपर पहुंचने वाली गर्म और हल्की हवा ज्यादा बुलंदी पर पहुंचने के बाद कुतबी इलाके की तरफ शुमाली और जुनूबी सिमत में बहने लगती है। दूसरा पॉइंट है, बुलंदी पर कम दर्जे हरारत होने की वजह से ये हवा सर्द होकर भारी हो जाती है। तीसरा इसका पॉइंट है कि ये भारी हवा शुमाली और जुनूबी दोनों निस्फ कुर्रों में 25 दर्जे से 35 दर्जे अर्जुल बलद के बलदों के दरमियान ज़मीन की सिमत नीचे आ जाती हैं। इसी का चौथा पॉइंट है कि इसके नतीजे में शुमाली और जुनूबी दोनों निस्फ कुर्रों में 25 से 35 दर्जों से अर्जुल बलदों के दरमियान हवा के ज़्यादा दबाव के पट्टे वजूद में आते हैं। पांचवा पॉइंट है कि ये पट्टे वस्त अर्जुल बलदी ज़्यादा दबाव के पट्टे कहलाते हैं। छठा पॉइंट है कि इस पट्टे में हवा खुश्क होती है, इस वजह से इन इलाकों में ज़्यादातर गर्म रेगिस्तान वजूद में आते हैं। अब दूसरा, अभी हमें मुख्तसर नोट लिखना है, हवा के दबाव की उफ़की सिमत में तकसीम। तो ये है पहला पॉइंट के सतह ज़मीन पर आड़ी सिमत या उफ़क की मुतवाज़ी सिमत में हवा का दबाव यकसा नहीं होता। दूसरा पॉइंट है कि हवा के दबाव में इलाके के लिहाज से फ़र्क होता है। तीसरा पॉइंट है हवा के दबाव की इस नो की तकसीम को आड़ी सिमत में तकसीम या उफ़की सिमत में तकसीम कहते हैं। अब एक्स्ट्रा मालूमात में तीसरा सवाल है कि कुतबी ज़्यादा दबाव के पट्टे। इसका पहला पॉइंट है कि शुमाली और जुनूबी दोनों कुतबी इलाकों में साल भर दर्जे हरारत सिफर दर्जा सेल्सियस से भी कम होता है। दूसरा पॉइंट है इसी वजह से यहाँ हवा सर्द होती है। तीसरा है कि इसके नतीजे में कुतबी इलाकों में सतह ज़मीन के करीब हवा के ज़्यादा दबाव के पट्टे वजूद में आते हैं। चौथा पॉइंट है कि उन्हें कुतबी ज़्यादा दबाव के पट्टे कहते हैं। पांचवा पॉइंट है कि ये पट्टे शुमाली जुनूब निस्ब कुर्रे में 80 दर्जे से नब्बे दर्जे उर्जुल बलद के दरमियान पाए जाते हैं। अब यहाँ पे दरसी किताब का सवाल चार, कौस के मुतबादलात के मदद से खाका पूरा खाना पूरी कीजिए। पहला सवाल है कि बुलंदी पर हवा डैश होती जाती है, यानी हल्की होती जाती है, यहाँ पे निशान लगा हुआ है। दूसरा सवाल है कि हवा के दबाव को डैश में ज़ाहिर किया जाता है, तो मिली बार में ज़ाहिर किया जाता है। तीसरा सवाल है यहाँ पर ज़मीन पर हवा का दबाव डैश है, गैर मुसावी है। चौथा है सवाल कि पाँच दर्जे शुमाली और पाँच दर्जे जुनूबी अर्जुल बलदों के दरमियान डैश दबाव का पट्टा है, अस्तवाई कम का दर्जा है। अब यहाँ पे देखिए जवाबात मैंने नीचे दिए हुए हैं, आप ये भी नोट कर लें। अब यहाँ पे एक्स्ट्रा मालूमात में सवाल है कि हर एक के सवाल का एक जुमले में जवाब लिखिए और हर एक के लिए आपको दरसी किताब का ये सफ़ा जो है सत्रह पे सवाल है जो यहाँ पर एक जुमले में जवाब के तौर पे आपको देना है। पहला सवाल है यहाँ पर कि हवा का दर्जे हरारत कम होने पर हवा के दबाव पर क्या असर होगा? तो जवाब है, हवा का दर्जे हरारत कम होने पर हवा का दबाव बढ़ जाएगा। दूसरा सवाल है यहाँ पर कि हवा का दबाव कम होने पर हवा का दबाव क्यों बढ़ जाएगा? ये दरसी किताब का सिफा नंबर सत्रह का सवाल है। जवाब है इसका कि हवा का दर्जा हरारत कम होने की वजह से हवा की कसाफत बढ़ जाएगी और उसकी वजह से हवा का दबाव बढ़ जाएगा। अब यहाँ पे तीसरा सवाल है कि ख़त इस्तिवा पर हवा का दबाव कम होता है तो कुतुब शुमाली पर हवा का दबाव कैसा होगा? तो आइए दिमाग पर जोर दें, ये दरसी किताब का सिफा नंबर 20 का सवाल है। तो इसका जवाब है कि ख़त इस्तिवा पर हवा का दबाव कम होता है तो कुतुब शुमाली पर हवा का दबाव ज्यादा होगा। चौथा है, ये भी बीस सिफे का, सिफा नंबर बीस का ही सवाल है, हवा के दबाव पर कौन से अवामिल असरअंदाज होते हैं? तो जवाब है, हवा के दबाव पर तीन अवामिल जैसे इलाके की बुलंदी, हवा का दर्जे हरारत और आबी बुखारात का तनासुब असरअंदाज होते हैं। अब यहाँ पे दरसी किताब का सवाल नंबर पाँच, तीस दर्जे अर्जुल बलदी ज्यादा दबाव का पट्टा किस तरह बनता है? तो इस इलाके में रेगिस्तान क्यों पाए जाते हैं? तो एक ही में दो सवाल पूछ रहे हैं, यहाँ हम दोनों के जवाब देंगे। पहला जवाब है अलिफ में कि तीस दर्जे अर्जुल बलदी ज्यादा दबाव के पट्टे का बनना। तो पहला पॉइंट है, इस्तवाई इलाकों से बुलंद होकर आसमान की तरफ जाने वाली गर्म और हल्की हवा ज्यादा बुलंदी पर पहुंचने के बाद कुतुबी इलाके की तरफ शुमाली और जुनूबी सिमत में बहने लगती है। दूसरा पॉइंट है कि बुलंदी पर कम दर्जे हरारत होने की वजह से ये हवा सर्द होकर भारी हो जाती है। तीसरा पॉइंट है, ये भारी हवा शुमाली और जुनूबी दोनों निस्फ कुर्रों में 25 दर्जे से 35 दर्जे उर्जुल बलदों के दरमियान जमीन की जानिब नीचे आ जाती है। इसी का चौथा पॉइंट है कि इसके नतीजे में शुमाली और जुनूबी निस्फ कुर्रों में 25 दर्जे से 35 उर्जुल बलदी पैंतीस दर्जे उर्जुल बलदी के दरमियान हवा के ज्यादा दबाव के पट्टे वजूद में आते हैं। हवा के ये पट्टे वस्त अर्जुल बलदी ज्यादा दबाव के पट्टे कहलाते हैं। यहाँ पर पांचवा पॉइंट है कि इस तरह, पांचवा पॉइंट है यहाँ पर कि इस तरह तीस दर्जे अर्जुल बलदी ज्यादा दबाव का पट्टा बनता है। बे में हम देखेंगे जवाब दूसरा है कि इस इलाके में रेगिस्तान क्यों पाए जाते हैं। इसके लिए हमारा जवाब है कि 30 दर्जे अर्जुल बलदी ज्यादा दबाव के पट्टे इलाके में रेगिस्तान पाए जाने के असबाब का पहला पॉइंट, वस्त अर्जुल बलदी ज्यादा दबाव के पट्टे शुमाली व जुनूबी निस्ब कुर्रों में 25 दर्जे से 35 दर्जे अर्जुल बलदी के दरमियान की हवा खुश्क होती है। दूसरा इसका पॉइंट है कि खुश्क हवा में आबी बुखारात का तनासुब कम होता है, इस वजह से इस इलाके में बारिश का तनासुब भी कम होता है। तीसरा है यहाँ पर इस वजह से तीस दर्जे अर्जुल बलदी के करीब का इलाका रेगिस्तानी होता है।
अब एक्स्ट्रा मालूमात में हमारे पास सवाल है कि दर्जे हरारत के पट्टे और हवा के दबाव के पट्टे का फ़र्क वाज़ेह कीजिए। तो जवाब है कि दर्जे हरारत के पट्टे और हवा के दबाव के पट्टे का फ़र्क हस्ब ज़ैल है, जिसका पहला पॉइंट दर्जे हरारत के पट्टे सिलसिलेवार होते हैं। दूसरा पॉइंट दर्जे हरारत के पट्टे ख़त इस्तिवा से दोनों कुतुबैन की जानिब ज़्यादा दर्जे हरारत से कम दर्जे हरारत की सूरत में फैले हुए हैं। उसके बरक्स हवा के दबाव के पट्टे कम और ज़्यादा हवा के दबाव के इलाकों में ख़त इस्तिवा से दोनों कुतुबैन की जानिब जाते हैं, अलग अलग हिस्सों में पाए जाते हैं। तीसरा पॉइंट है कि दर्जे हरारत के पट्टों के अर्जुल बलदी वसअत ज़्यादा होती है। मुंतक़ हारा यानी दर्जे हरारत का जो पट्टा है उसमें शुमाली और जनूबी निस्ब कुर्रे में सिफर दर्जे से तेईस से तीस दर्जे अर्जुल बलदी के दरमियान होता है। मुंतक़ मुतादला यानी दर्जे हरारत का पट्टा शुमाली व जुनूबी निस्फ कुर्रे में तेईस से तीस दर्जे हरारत से छसठ दर्जे तीस अर्जुल बलदों के दरमियान होता है। उसके बरक्स हवा के दबाव के पट्टों की अर्जुल बलदी वसअत कम होती है। आमतौर पर ये दस दर्जे अर्जुल बलद तक होती है। अब यहाँ पर आप ये तस्वीर देख रहे हैं, इस तस्वीर में शुमाली कुतुब और यहाँ पर जुनूब भी देखिए, जुनूबी कुतुब का यहाँ पर जो जो यहाँ पे दिया जा रहा है, इस तस्वीर को देखते हुए यहाँ पे देखिए शक्ल है ये चार अशारिया दो, जिसमें अलीफ में मुंतक़ दर्जे हरारत के पट्टे और यहाँ शक्ल दो, चार अशारिया दो में बे का पार्ट दे रहा है कि ज़मीन पर हवा के दबाव के पट्टे और सियाराती हवाएं। तो इससे हमें कई सवाल है हमारे पास। ये दरसी किताब का सवाल है जो हम एक्स्ट्रा मालूमात में दे रहे हैं। तो यहाँ पर देखिए दरसी किताब का सिफा नंबर सत्रह पर दी हुई शक्ल चार अशारिया दो में अलीफ मुंतक़ दर्जे हरारत के पट्टे और चार अशारिया दो बे ज़मीन पर हवा के दबाव के पट्टे और सियाराती हवाएं का मुशाहिदा करके दर्ज ज़ैल सवालों के जवाब लिखिए। तो ये दोनों तस्वीरों को देखकर हमें यहाँ पे जवाबात देने हैं। इसके सवाल है पहला, मुंतक़ हारा के इलाकों में हवा के कौन से दबाव के पट्टे खास तौर पर पाए जाते हैं? तो जवाब है कि मुंतक़ हारा के इलाकों में ख़ास तौर पर अस्तवाई कम दबाव के पट्टे पाए जाते हैं। अब यहाँ पे हम देखेंगे मुंतक़ हारा का ये इलाका है और यहाँ पे देखिए, यहाँ पे दे रहा है कि अस्तवाई कम दबाव के पट्टे हैं। दूसरा सवाल है यहाँ पे कि कुतबी हवाएं कौन से दबाव के पट्टों से मुंसलिक हैं? अब जवाब है कि कुतबी हवाएं हवा के ज़्यादा दबाव वाले पट्टों से मुंसलिक हैं। अब कुतबी हवाएं हम देखेंगे तस्वीर में, यहाँ पर देखिए ये देखिए कुतुबी हवाएं हैं जो हवा के कम दबाव के ज़ेली कुतुबी बनते हैं। अब यहाँ पे तीसरा सवाल है कि कुतुबी हवाएं कौन से मुंतके में चलती हैं? तो जवाब है कि कुतुबी हवाएं मुंतके बारदा में चलती हैं। चौथा सवाल है यहाँ पे मुंतके हारा के इलाकों में हवा के कम दबाव के पट्टे के वजूद में आने की वजह क्या है? तो जवाब है मुंतके हारा के इलाकों में ख़त सरतान के से ख़त जद्दी के दरमियान, दोनों के दरमियान सूरज की किरणें अमूदन पड़ती हैं, इस वजह से इस इलाके में हवा ज़्यादा गर्म होती है। ये ज़्यादा गर्म हवा फैलकर हल्की हो जाती है। हल्की हवा की कसाफत कम होती है, इसी वजह से मुंतके हारा के इलाके में हवा का दबाव कम होता है। अब हम तस्वीर में भी देख लेंगे कि मुंतके हारा का जो ये एरिया है ये ख़त अस्तवा और ख़त जद्दी के नज़दीक होती है ना, क्योंकि यही बताया जा रहा है वहां पर। अब सवाल अगला है पांचवा, मुंतके मुतादला में चलने वाली हवाओं का ताल्लुक हवा के दबाव के किस पट्टे से है? तो जवाब है इसका कि मुंतके मुतादला में चलने वाली हवाओं का ताल्लुक वस्त अर्जुल बलदी ज़्यादा दबाव के पट्टे से है। मुता, मुंतका मुतादला में यहाँ पर हम देखेंगे, देखिए मुंतके मुतादला का यहाँ पे बात हो रही है ये, तो यहाँ पे है वस्त अर्जुल बलदी ज्यादा दबाव के पट्टे। अगला सवाल है यहाँ पर छठा, कम दबाव के पट्टे कौन कौन से अर्जुल बलदों के दरमियान है? तो जवाब है यहाँ पे कि कम दबाव के पट्टे शुमाली और जुनूबी निस्फ कुर्रे में सिफर दर्जे से पाँच दर्जे अर्जुल बलद और पचपन दर्जे से पैंसठ दर्जे अर्जुल बलद के दरमियान है कम दबाव के पट्टे। अब यहाँ पर देखिए हम देख रहे हैं यहाँ पर, यहाँ पे जिस तरह से ये नंबर दिए हुए हैं इसी को समझते हुए आपको इसको समझना है और इसे नोट कर लें, इसे याद कर लें ताकि आपको इस तरह का डायग्राम भी बनाने आ जाए। तो यहाँ पर ये सवाल जवाब मुकम्मल हुए। अगला है यहाँ पर ये तस्वीर देखिए, इस तस्वीर से मुतालिक यहाँ पर चार सवाल दिए हुए हैं, तो इसको हम जवाब के साथ आगे पेज पे देखते हैं। तो यहाँ पर सवाल है कि नक्शे से दोस्ती, दरसी किताब का सिफा नंबर 19 पर दी हुई शक्ल चार अशारिया चार, आलमी सतह पर हवा के दबाव की तकसीम, सालाना औसत हवा के दबाव की कदर मिली बार में का मुशाहिदा करके ज़ेल दर्जे ज़ेल सवालों के जवाबात लिखिए। तो पहला सवाल, खतूत मसावी बार की नौइयत वाज़ेह कीजिए। तो जवाब है, नक्शे पर हवा के यकसा दबाव रखने वाले मुकामात को जिस खत के जरिए जोड़ा जाता है इस खत को खत मसावी बार कहते हैं।
दूसरा सवाल है कि कम और ज़्यादा हवा के दबाव के इलाके और उनके अर्जुल बलदी वुसअत के बारे में मालूमात लिखिए। तो जवाब है कि हवा के कम दबाव के इलाके शुमाली और जुनूबी निस्फ कुर्रों में सिफर दर्जे से पाँच दर्जे अर्जुल बलद और पचपन दर्जे से पैंसठ दर्जे अर्जुल बलद के दरमियान पाए जाते हैं। हवा के ज़्यादा दबाव के इलाके शुमाली और जुनूबी निस्फ कुर्रों में 25 दर्जे से 35 दर्जे उर्जुल बलद और 80 दर्जे से 90 दर्जे उर्जुल बलद के दरमियान पाए जाते हैं। तो यहाँ पे देखिए शुमाली और जुनूब, ये जो यहाँ पर नक्शा है इसमें देखिए बीच में दिखा रहा है ख़ते सरतान, ये पूरा यहाँ पे ख़ते सरतान का इलाका और ये ख़ते ये ख़ते अस्तवा था और ये ख़ते सरतान ये है और ख़ते जिद्दी का ये इलाका है। और नीचे जो दिया गया है यहाँ पर ये ऊपर का ये इलाका जो है ये है कुतुब, ये दबाव का इलाका है, ये कुतुबी ज़्यादा दबाव वाला इलाका है। यहाँ पे लिखा हुआ है कुतुबी ज़्यादा दबाव वाला इलाका और यहाँ कुतुबी ज़्यादा दबाव वाला ये भी इलाका, ये दोनों ऊपर नीचे जो है दबाव ज़्यादा दिखाया जा रहा है। और यहाँ वस्ती अर्जुल बलदी ज़्यादा दबाव ये वाला, इस तरह से यहाँ हर जगह वस्ती अर्जुल बलदी ज़्यादा दबाव वाला इलाका, इस तरह से इस नक्शे में आप देखेंगे तो आपको अच्छे से समझेगा। हम अगला सवाल देखेंगे। अगला सवाल तीन है, बर आज़मों बहर आज़मों पर खतूत मुसावी बार की सिमत और उनके दरमियानी फासले के बारे में मालूमात लिखिए। तो जवाब है यहाँ पर कि शुमाली निस्ब कुर्रे में बर आज़मों यानी ज़मीन का तनासुब निस्बतन ज़्यादा है, इस वजह से शुमाली निस्ब कुर्रे में ज़्यादातर खतूत मुसावी बहर बार बहर आज़म से बर आज़म के तरफ जाते हुए शुमाली मगरिब सिमत से शुमाली मशरिक सिमत में मुड़ते हुए दिखाई देते हैं। शुमाली निस्ब कुर्रे में खतूत मुसावी बार में फासला बर आज़मों पर कम ज़्यादा दिखाई देता है। जुनूबी निस्ब कुर्रे में बहर आज़मों यानी पानी का तनासुब निस्बतन ज़्यादा है, इस वजह से जुनूबी निस्ब कुर्रे में ज़्यादातर खतूत अर्जुल बलदों के मुतवाज़ी दिखाई देते हैं। जुनूबी निस्ब कुर्रे में खतूत मुसावी बार में फासला भी करीब करीब यकसा दिखाई देता है। अब इसी का चौथा सवाल है कि शुमाली और जुनूबी निस्ब कुर्रों के खतूत मुसावी बार का मुआवजा कीजिए। तो जवाब है यहाँ पर शुमाली निस्ब कुर्रे में खतूत मुसावी बार काफ़ी मुड़े हुए हैं, इस वजह से शुमाली निस्ब कुर्रे में खतूत मुसावी और बार अर्जुल बलदों के मुतवाजी दिखाई नहीं देते। इसके बरखिलाफ जुनूबी निस्ब कुर्रे में खतूत मुसावी बार ज़्यादातर सीधे और अर्जुल बलदों के मुतवाजी दिखाई देते हैं।
अब देखिए यहाँ पर ये जिस तरह से लाइन दे रहा है, ये हवा का ही रुख को बता रहा है, किस तरह से मुड़ी मुड़ी सी लाइनें हैं कहीं कहीं पर तो और किस तरह से सीधी सीधी है। यहाँ पर देखिए एकदम सीधी सीधी है। तो इसी को जवाब से मेल जोल करके समझने की कोशिश करिए बच्चों। तो ये चारों जवाबात मुकम्मल हुए। यहाँ पर हमारे चारों सवाल जवाब मुकम्मल हो गए तस्वीर के मुताबिक। अगला है यहाँ पर किस दरसी किताब का सवाल नंबर छठा, हवा के दबाव के पट्टों की साफ़ सुथरी नामज शक्ल बनाइए। तो ये आपको खुद से ड्रॉ करना है बच्चों। तो ये हवा के दबाव के पट्टों को साफ़ सुथरी नामज शक्ल बनाना है। इस तरह से आपको ये ड्रॉ करना है। तो इस तस्वीर को समझते हुए इसको ड्रॉ करने की आप प्रैक्टिस करिए। अब यहाँ एक्स्ट्रा मालूमात में आज़ादाना जवाब वाला सवाल है। पहला सवाल के वस्त अर्जुल बलदी ज़्यादा दबाव के पट्टे में गर्म रेगिस्तानी इलाके का मुताला करने के लिए आप किस बर आज़म और उसमें किस रेगिस्तान का इंतखाब करेंगे? तो जवाब है कि वस्त अर्जुल बलदी ज़्यादा दबाव के पट्टे में गर्म रेगिस्तानी इलाके का मुताला करने के लिए मैं बर आज़म एशिया और उसमें थर के रेगिस्तान का इंतखाब करूँगा। अगला है एक्स्ट्रा मालूमात में ज़ुबानी आजमाइश, यानी ओरल आपका टेस्ट है ये। तो सवाल है दर्ज ज़ैल सवालों के जवाब सिर्फ़ लफ्ज़ों या एक जुमले में दीजिए। तो सवाल है कि हवा का दबाव नापने के लिए आप कौन सा आला इस्तेमाल करेंगे? तो देखिए यहाँ पर यह आला जो बना है घड़ी के जैसा, इसका नाम है बारे पैमा। ये देखिए इसका नाम है बारे पैमा। ये चार अशारिया पाँच शक्ल है और इसमें इसके बारे में लिखा है कि हवा के दबाव की पैमाइश मिली बार का, मिली बार अकाई में की जाती है। हवा के दबाव की पैमाइश के लिए बारे पैमा नामी पैमाइशी आला, यहाँ पे जो आला है, इसका इस्तेमाल किया जाता है। सतह ज़मीन के करीब हवा के दबाव की पैमाइश इसी आले से नापी जाती है। जो ज़मीन के करीब हवा होती है ना, उसको नापने के लिए यही आला बारे पैमा का इस्तेमाल किया जाता है। अब यहाँ पे सवाल दो है, खत मुसावी बार से क्या मुराद है? खत मुसावी बार। अब हम उसके बारे में यहाँ पे जवाब देंगे कि ख़त मुसावी बार नक्शे पर यकसा हवा का दबाव रखने वाले मुकामात को जिस खत के ज़रिए जोड़ा जाता है, उस खत को ख़त मुसावी बार कहते हैं। अब यहाँ तश्कीली कदर पैमाई है, ज़ुबानी काम है। हवा के दबाव का अमल तनफ़ुस पर किस तरह असर होता है? यानी हमारे सांस लेने में हवा का दबाव का क्या असर होता है? तो इस बारे में मालूमात हासिल कीजिए और हासिल करदा मालूमात अपनी जमात में दोस्तों को बताइए। अब नोट है यहाँ पे कि मालूमात हासिल करने के लिए अपने आसपास के किसी डॉक्टर हकीम से मुलाकात कीजिए। अब मुजाहरा है।
सॉरी, सतह समंदर के करीब और बुलंदी पर वाक़ सर्द हवा के किसी मुकाम की सैर कीजिए। दोनों मुकामात पर बार पैमा की मदद से हवा का दबाव नोट कीजिए। इंदराजात की की रुख की मदद से इलाके की बुलंदी और हवा के दबाव की बाहमी ताल्लुक का मुताला कीजिए। अब यहाँ सरगर्मी है बच्चों आपके लिए। पहला है इसमें सतह ज़मीन पर हवा के दबाव के पट्टों की मालूमात देने वाला तस्वीर चार्ट तैयार करिए। दूसरा है कि दुनिया के नक्शे के खाके में मुख्तलिफ़ रेगिस्तानी खित्तों में अलग अलग रंग भरिए और इशारिया तैयार कीजिए। तीसरा है कोशिश करके देखिए दरसी किताब का सिफा नंबर बीस पे का ये सवाल है कि छठी जमात में दिए हुए दर्जे हरारत की तकसीम बताने वाले नक्शे और इस सबक में दिए हुए हवा के दबाव की तकसीम बताने वाले नक्शे का एक साथ मुताला करके दर्जे हरारत और हवा के दबाव के बाहमी ताल्लुक को तलाश कीजिए। तो बच्चों, ये जो सरगर्मी और अमली काम है, ये आपको अपने ओन से करना है। तो यहाँ पर हमारे सबक के सभी सवाल जवाब मुकम्मल हुए। मैं उम्मीद करती हूँ आपको अच्छे लगे होंगे और समझ में आए होंगे। अगर अच्छे लगे तो सब्सक्राइब करिए मेरे चैनल को, लाइक दीजिए और अपने उर्दू मीडियम के बहुत सारे दोस्तों में ज़रूर शेयर करिए ताकि उन बच्चों को भी कोई डाइजेस्ट ना खरीदना पड़े और मेरे बताए हुए सवाल जवाबों से वो बच्चा अच्छे से कामयाबी हासिल कर सकता है। इस सबक के मुतालिक अगर आपके जहन में कोई भी सवालात हैं तो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछिए, मैं इंशाअल्लाह जवाब दूँगी। तो बच्चों, मिलते हैं अगले वीडियो में नए लेसन के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।